हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू ओर चैनल एरीना ओफ लेंडिंग दोस्तों आज हम इस वीडियों बात करेंगे आरार भी एलपी सीवीटी 3 से जुड़ी हुई एक ऑफिशल अपडेट के बारे में कि यह कौन सी ऑफिशल अपडेट है कहां पर आई है और इस ऑफिशल बिलाता हूं प्लीज दोस्तों इस चैनल को सस्काइब कर लीजिए बेल आइकोन को प्रस कर दिये तो इस तो मैं आप लोग लिए इतनी अच्छी वीडियो लेकर के आता हूं चाहे वह से जुड़ी हो या कोई भी ऑफिशल अपडेट हो तो आपको तुरंत की तुरंत आप और भी भौपाल की साइट पर है तो आपको और भी भौपाल गूगल की लिंक पर टाइप करना है ताइप करने के बाद आपको क्लिक करके और भी भौपाल की वेबसाइट पर आना है जहां पर आप देखेंगे CNN 01-2018 एक नोटिस पब्लिश हुआ है आज की डेट में 3rd of में ठीक हो ठीक है तो जब इस नोटिस को आप ओपन करेंगे इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद यह आपके पास ओपन होकर के आ जाएगा इसमें दिया गया है कि जो आपका CNN 01-01 की CBT-based aptitude test जो आपका साइको होना उसके संबंद में एक सूशना जारी की गई है कि जो बच्चे CB CT1-2018 computer-based aptitude test और CN-02-2018 मतलब यह group D की बात कर रहा है और यह आपकी ALP की बात कर रहा है तो दोनों एक्जाम के क्या है कि कुछ बच्चों का group D में अभी document verification का medical test का process चल रहा है और अभी देखिए आपका ALP का इन्होंने एक aptitude test के लिए भी date उन्होंना जारी कर दिये जो भी date का exam अगर clash कर रहा है चाहिए आपका suppose कीजिए कि दोनों एक्जाम clash हो जाएंगे तो आप कैसे दोनों एक्जाम दे पाएंगे तो इसके लिए उन्होंने एक अधिसूशना जारी करके उन्होंने का है कि अगर इस तरीकी के कोई भी candidate जिनका इस तरीके का मामला फसता है तो वह कृप्या इस मामले के संबंद में railway भरती प्र जल्दी हो सका है अपडेट देने का प्रयास किया है अगर आपको दोस्तों यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजिए और में ही चनल को सस्कायब कर दें किलिए दोस्तों अगर में है को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको 100% फायदा होगा है एम आ